Hello everyone, good morning to all of you and welcome to GS By Niraj Sir. Guys, आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे प्रकृति चित्रण, ठीक है। प्रकृति चित्रण ये संबंधित है प्राविधिक चित्रकला ट्वेल्थ से भी और टेंथ से भी, ठीक है, क्योंकि टेंथ में भी आता है आलेखन का क्वेश्चन, वहाँ पे भी ये काम करेगा और साथ ही साथ प्राविधिक चित्रकला ट्वेल्थ में भी काम करेगा। तो प्रकृति चित्रण का एक ही क्वेश्चन होता है और तीस अंक का होता है, ठीक है। सबसे लास्ट वाला सेशन सभी के लिए महत्वपूर्ण है और करना अनिवार्य है, इसलिए सभी को ये ध्यान से देखना चाहिए कैसे क्वेश्चंस आता है, क्योंकि प्रीवियस ईयर से रिलेटेड क्वेश्चंस हैं और फ्री ऑफ कॉस्ट आपको मिल रहा है। क्वेश्चन के ऊपर नज़र डालते हैं तो क्वेश्चन में कहा गया है, अपने समक्ष रखी डहेलिया पुष्प की टहनी का स्वाभाविक एवं सजीव चित्रण कीजिए। फूल, कलियां और पत्तियों का आकार स्वाभाविक एवं प्राकृतिक होना चाहिए। छाया या फिर प्रकाश छाया में अभिव्यक्ति अनुकूल हो। तो यहाँ जो क्वेश्चन आपने पढ़ा, अपने समक्ष रखी डहेलियाँ, तो आपको एग्जामिनेशन हॉल में सामने रखा जाएगा, कोई पुष्प लाया जाएगा जिसमें पत्तियाँ भी होंगी, टहनी भी होगा और पुष्प भी होगा। ऐसा आकार आपके सामने डेस्क पर रख दिया जाएगा, उसे बनाने को कहा जाएगा, ठीक है। जो प्राकृतिक चीज़ है वही कहा जाएगा, कोई पुष्प हो, चाहे वो कमल का हो, चाहे वो गुलाब का हो, चाहे वो कनेर का हो, कोई एक पुष्प आएगा, टहनी सुधा होगा और उसी को बनाने को कहा जाएगा। जैसा कि प्रश्न पत्र में दिया जाएगा उसी के अनुरूप आपको बनाना है। एक ही पेपर होता है, इसलिए ध्यान से बनाना है। जो अंक है तीस अंक, तीस अंक आपको इस बेसिस पे मिलेगा कि वस्तु का अगर आपने उचित संयोजन किया है तो पाँच अंक आपको मिलेगा। ढंग से वास्तविक रंग और सही छाया या प्रकाश प्रतिछाया आपने बनाया है तो उसके लिए आपको पंद्रह अंक मिलता है। जबकि वस्तु का उचित आकार और अनुपात जो कहा गया है उसमें आप बनाते हैं तो दस अंक। इस टाइप से ये तीस अंक बनता है। और एक ही प्रश्न आपको करना है, चाहे आप वस्तु चित्रण का करें या फिर प्रकृति चित्रण का करें या फिर स्मृति चित्रण का करें या फिर प्राकृतिक दृश्य चित्रण का करें, कोई एक ही करना है, जो आपको उचित लगे वही करें। आज की इस सेशन में हम लोग देखेंगे प्रकृति चित्रण, ठीक है, उससे संबंधित आठ से दस क्वेश्चंस देखेंगे जो कि प्रीवियस ईयर से संबंधित हैं, कैसे करने हैं क्वेश्चंस। पहला क्वेश्चन जो है वो तेरह और पंद्रह में पूछा गया है, ठीक है। क्वेश्चन कहा गया है, आपने सब में रखी डहेलिया का पुष्प जिसमें टहनी और पत्ती भी बढ़िया से हो और सचित्र वर्णन करना है, उसका छाया या प्रतिछाया में दिखाना है। तो ये होता है डहेलिया का पुष्प, आप देख सकते हैं नीचे से स्टार्ट होता है। तो पहली, सबसे पहले टहनी, उसके बाद पत्ती, और उचित आकार देने के लिए आपको थोड़ी सी प्रैक्टिस की ज़रूरत होगी और ये सभी के लिए अनिवार्य है। कुछ लोग कमेंट्स करते हैं कि मैं प्रावैधिक का हूँ तो इसलिए प्रावैधिक वाले क्वेश्चन ही करूँ। तो जो आलेखन का सबसे लास्ट वाला सेशन है एफ, उसमें आलेखन सभी के लिए अनिवार्य है, क्योंकि 30 नंबर का एक ही क्वेश्चन आता है, चाहे आप प्राकृतिक चित्रण करें या फिर वस्तु चित्रण करें या फिर स्मृति चित्रण करें या फिर प्राकृतिक दृश्य चित्रण करें, बनाना तो सभी को है, इसलिए इसकी प्रैक्टिस सभी को ज़रूरी है। अब चाहे आप इसकी प्रैक्टिस करें या फिर नेक्स्ट वाली वीडियो में हम लोग देखेंगे प्राकृतिक दृश्य चित्रण, उस पर प्रैक्टिस करें, ठीक है। तो पत्ती बनाना बहुत आसान होता है, आराम से आप किसी भी तरह से बना सकते हैं, ठीक है। चाहे ये वाली पत्ती हो, इस टाइप से आप बना सकते हैं। बस क्या करना है, आपको रफली 3-4 बार प्रैक्टिस कर लेनी है और इसे आप आराम से बना सकते हैं। हालांकि अगर वाइट पेपर पे मैं भी बना रहा होता और पेंसिल से बना रहा होता तो अच्छे से बन जाता, ठीक। और पुष्प का साइज़ थोड़ा बताया गया है और पुष्प मैक्सिमम जो होता है 25 सेंटीमीटर के मध्य होता है। बॉर्डरिंग करना बहुत अनिवार्य है, लास्ट में चारों साइड में बॉर्डरिंग किया जाएगा, ठीक है। तो पूरा फिगर बनाने के बाद आपको लास्ट में बॉर्डरिंग करना होता है। हमें जो सबसे अच्छा लगता है वो प्राकृतिक दृश्य चित्रण लगता है, उसे आप कर सकते हैं, लेकिन जिन लोगों की रुचि प्रकृति चित्रण में है वो लोग इसे ज़रूर फॉलो करें, ठीक है। तो पुष्प भी आप आराम से बना सकते हैं, साथ ही साथ टहनियों में भी कोई बड़ी बात नहीं है। सेकंड वाला क्वेश्चन देखते हैं। अपने समक्ष रखे गुलहा गुड़हल के फूल की टहनी स्वाभाविक चित्रण कीजिए। अब यहाँ गुड़हल का फूल लाया गया होगा एग्जामिनेशन हॉल में, तब ये क्वेश्चन आया है। 2009, 12 और 16 में क्वेश्चन पूछा जा चुका है। इसे देखते हैं, स्वाभाविक चित्रण कीजिए, सभी आकार स्वाभाविक हों, फूल की नाजगी कोमलता सजीव चित्रण हो, छाया प्रकाश के वृत्ति रंगों से वर्जित होनी चाहिए, चित्र स्वाभाविक एवं प्राकृतिक हो, इस टाइप से दिखना चाहिए। तो इस टाइप से आपको दिखाने के लिए थोड़ी सी प्रैक्टिस की ज़रूरत है। टहनी बनानी है, उसके बाद उसमें पत्तियां बाद में निकाल देनी है, पहले फूल बना लेना है, ठीक है। तो टहनी तो आराम से आप कहीं से भी निकाल सकते हैं। पुष्प को आपको निकालने के लिए थोड़ी सी प्रैक्टिस होनी चाहिए और पुष्प की जब प्रैक्टिस आप डेली बेसिस पे करते रहेंगे तो आप ऐसा करने में माहिर हो जाएंगे, ठीक। अब इसमें आपको पत्तियां निकालना है, जैसे भी हो आप पत्तियां बनाते हो वैसे आप बनाएं, बस प्रैक्टिस डेली बेसिस पे करते रहें और उसी के अनुरूप ही कार्य करें, ठीक है। अब यहाँ एक पुष्प बनाया गया है, पुष्प के साथ साथ दूसरा कली भी बनाया गया है, ठीक है। तो हमें जो सबसे बेटर लगता है वो प्राकृतिक दृश्य चित्रण लगता है, उसकी जो फिगरिंग है वो बहुत अच्छे से हम आपको करवा देंगे, उसे बहुत अच्छे से आपको सिखा भी देंगे, ठीक है।
ये प्रकृति चित्रण है। नेक्स्ट वाले क्वेश्चंस की अगर बात करते हैं, हम अपने समक्ष रखी सूरजमुखी का पुष्प, टहनी, सजीव चित्रण, स्वाभाविक चित्रण कीजिए। फूल, कला एवं पत्तियों के आकार से हो, प्राकृतिक स्वाभाविक हो, रंग योजना अनुकूल हो, स्वाभाविक हो, चित्र में छाया प्रकाश छाया की अभिवृत्ति प्रभावी हो, जोड़ा का स्पष्ट चित्रण होना चाहिए। ये क्वेश्चन 2013 में क्वेश्चन पूछा गया है सूरजमुखी के ऊपर, ठीक है। सूरज मुखी के ऊपर एक ही क्वेश्चन है, लेकिन ये तीस अंक का है, ध्यान रखना है। इसीलिए मैंने पहले ही बताया वस्तु संयोजन के लिए पाँच अंक, उचित रंग के लिए पंद्रह अंक, जबकि उचित आकार और अनुपात के लिए दस अंक का प्रावधान है, तीस अंक का एक ही क्वेश्चन है। इन सभी बातों पे फोकस किया जाएगा। प्रैक्टिस होगी वो बंदे अच्छे कर लेंगे, जिसकी प्रैक्टिस अच्छी नहीं होगी वो अच्छा नहीं कर पाएगा। इसलिए मैं बार बार कहता हूँ, आप एक फोर ए साइज़ का पेपर लीजिए, उस पर प्रैक्टिस स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि अगर आप टेंथ में भी हैं तो भी आपको ये क्वेश्चंस आएगा, और अगर आप ट्वेल्थ में हैं तो भी आपके लिए ये आलेखन में कार्य करेगा, ठीक है। तो इसकी प्रैक्टिस के ऊपर ही है, सब कुछ प्रैक्टिस के ऊपर डिपेंड करता है। प्रैक्टिस आपको नियमित करनी ही पड़ेगी, उसमें कोई दो राय नहीं है। कोई ये कहे कि घोल के पिला देने से सब कुछ अच्छा हो जाएगा तो ऐसा भी नहीं होता है, ठीक। क्वेश्चंस, मेरा काम है क्वेश्चंस आपको दिखा देना, कैसा क्वेश्चंस आता है एग्जामिनेशन हॉल में, आपको क्या-क्या सुविधाएँ मिल जाएंगी, कैसे क्वेश्चन आएगा एग्जामिनेशन हॉल में, कैसे बिहेव करते हैं टीचर आपके साथ, वो आपके व्यवहार के ऊपर और साथ ही साथ कॉलेज के ऊपर डिपेंड करता है। लास्ट वाला ये कनेर वाला पुष्प है, देख लीजिए इसे भी 2013, 14, 15, 16 ये बहुत बार पूछा गया है कनेर वाला, ठीक है। इसे देखते हैं, अपने समक्ष रखे पोले कनेर के फूल का टहनी सुंदर चित्रण स्वाभाविक चित्रण कीजिए। नियमतः पूर्णतः स्वाभाविक एवं प्राकृतिक होना चाहिए। पत्तियों के जोड़े, फल और कलियों का स्वाभाविक चित्रण हो। आकार सा द्वारा सफल अभिव्यक्ति होना चाहिए। रंगों में छाया प्रकाश एवं अभिव्यक्ति होना चाहिए। कहने का मतलब यह है कि जो इतनी बार ये क्वेश्चन पूछा गया वो इसलिए पूछा गया क्योंकि कनेर का पेड़ सब जगह लगभग आपको मिल जाएगा और इसलिए इसे प्रस्तुत करना विद्यालय प्रबंधन के लिए भी बहुत सरल होता है। आराम से इसे प्रस्तुत कर देते हैं, इसलिए क्वेश्चंस बार-बार पूछा जाता है। नहीं तो फिर गुलाब पे क्वेश्चंस पूछा जाता है, ठीक है। गुलाब भी लगभग विद्यालय में लगा होता है, इसलिए गुलाब को भी वो लोग पत्ती और टहनी सुधा ले आते हैं, उससे भी क्वेश्चंस खूब बनता है, लेकिन कनेर पे सबसे ज़्यादा बार क्वेश्चन बना है, ठीक है। ये होता है कनेर का वृक्ष, आप लोग देख रहे हैं कैसे है कनेर का पुष्प, टहनी, उसके बाद उसमें दो बार पत्तियां निकालनी। कनेर की पत्तियां लंबी होती हैं, इन्हें बनाना कोई कठिन नहीं है, आराम से आप बना सकते हैं, ठीक है। ये इस टाइप से ये कनेर वाला हो गया। अब देखते हैं लाल कनेर। कनेर ही है लेकिन ये लाल कनेर है का स्वाभाविक चित्रण कीजिए, जिसमें पत्तियां के जोड़ों के आकार की स्वाभाविक वृत्ति होनी चाहिए। पुष्प रंग योजना, कोमलता का आभास कराना का, कोमलता का आभास कराते हुए प्राकृतिक चित्र होना चाहिए, ठीक है। 2012 में क्वेश्चन पूछा गया है।
क्वेश्चंस कोई एक ही करना है, चाहे आप प्राकृतिक चित्रण करें या फिर वस्तु चित्रण करें या फिर स्मृति चित्रण करें। स्मृति में आ जाएगा घोड़ा, बॉल, गेंद, बाल्टी, मेज, किताब, इसका चित्रण आता है, ठीक है, बैल, गधा, कुछ भी आ जाता है। तो इस टाइप से आप इसे लाल कनेर का भी कर सकते हैं। अब लास्ट वाला देखते हैं गुलाब का, जो मैंने कहा गुलाब भी लगभग विद्यालय में मिल जाता है, इसलिए गुलाब पे खूब ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। अपने समक्ष रखी गुलाब की फूल की टहनी का सुंदर एवं स्वाभाविक चित्रण कीजिए। फूल की ताजगी और कोमलता का पूर्ण अभिव्यक्ति होना चाहिए। रंगों द्वारा छाया और प्रकाश छाया स्पष्ट होनी चाहिए। चित्र में आकार का विशेष ध्यान देना आवश्यक है, क्योंकि आकार आकार पे दस अंक आपको मिलता है, रंग पे आपको पंद्रह अंक मिलता है और वस्तु संयोजन के लिए पाँच अंक मिलता है, ठीक है। तीस अंक का एक ही क्वेश्चन होता है और गुलाब पे क्वेश्चन है, आराम से आप कर सकते हैं। गुलाब बनाना कोई बहुत ज़्यादा टफ कार्य नहीं है। इस टाइप से आप गुलाब बना सकते हैं। आइए एक बार प्रैक्टिस आपको करवा देते हैं। छोटा गुलाब है तो इस टाइप से आप बना दीजिए। अगर आपको बड़ा गुलाब बनाना है, अगर आपको बड़ा गुलाब बनाना है तो आप बड़ा गुलाब इस टाइप से बना सकते हैं, ठीक है। इसकी पत्तियां बढ़ाते जाइए, बड़ा गुलाब हो जाएगा। वाइट बोर्ड पे किसी दिन आके आराम से आप लोगों को ये सारी चीज़ें सिखा देंगे। लेकिन आज के सेशन में मेन ये था कि क्वेश्चंस कैसे आते हैं, क्वेश्चंस कितनी बार रिपीट होते हैं, सबसे महत्वपूर्ण क्वेश्चंस कौन सा है, तो इसमें कनेर और गुलाब वाला ही क्वेश्चन सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है प्रकृति चित्रण में, ठीक है। तीस अंक का एक ही क्वेश्चन आएगा। आप चार ऑप्शंस आपके पास रहते हैं, कोई एक ही करना है। और ख़ास बात यह है कि आपको जो बड़ा वाला पेपर मिलेगा उस पर आपको दाएं साइड में रोल नंबर अपना अंकित करना है, अंकों में भी और शब्दों में भी। साथ ही साथ दोनों साइड में लिखना है। जो आपको एक रूलदार कॉपी मिलेगी उसमें भी आपको बाकायदा लिखते रहना है, ठीक। तो इस टाइप से आप ये वाला सेशन कर सकते हैं और तीस नंबर अपना बना सकते हैं। उचित आकार, वस्तु संयोजन और उचित रंग बना के और रख के सब कुछ तीस अंक प्राप्त कर सकते हैं। आलेखन में कोई बड़ी बात नहीं है, बस प्रैक्टिस के ऊपर सब कुछ डिपेंड होता है। तो ये सेशन आपको कैसा लगा कमेंट के माध्यम से अपनी प्रतिक्रिया दें। अगर चैनल के साथ पहली बार जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और आप चैनल का भरपूर लाभ ले सकें। मिलते हैं नेक्स्ट सेगमेंट में, तब तक के लिए जय हिंद।